हाई डिया फ्रेंड्स मैं दिवस्यूष मुकर जी अन दे विए फॉफ मेरा जी यूट्यूब चैनल इंफॉर्मिटिव आफ ट्रांस्मेशन लाइन एक्जिविशन में आप लोग को स्वागत है आज मैं एक वीडियो बना रहूं वह है पीट मर्किंग आफ ट्रांस्मेशन ट्रावाद वेजिगालिक अफ्रे दिन से मेरे पास रिक्वेस्ट आ रहा था कि पीट मार्किंग का पर भी एक वीडियो बनाएं वीडियो बनाने में थोड़ा डिलेव हुआ है लोगडाउन का चलते हो तो ऐडे हम इसको सुरुवाद करते हैं कैसे काली पीट मार्किंग क्या है कि हम लोग को जो फार म्रीशन को जो पीट क्रिशन करना पड़ता है उसको पीट का पोजिशन को प्लोट करने के लिए यह फिड मार्किंग करना जौति हैं यह फि िशीच के लिए टावर का जो foundation drawing है उसका जो excavation plan रहता है उसका पर बेस करके इसको बनाया जाता है तो peed marking is totally based on peed marking plan यह peed marking plan हम लोग को totally foundation drawing का excavation plan है उसका पर base करके बनाया जाता है तो आहिए पहले हम आपको इसी वीडियो में एक पिक्चर्स को कर रहा है जिसमें आपको excavation plan दिखाए दे रहा है यह excavation plan आपको और foundation drawing दिखाए देगा और excavation plan में कुछ dimension दिया रहाता है जैसा पाउड़ गिट के drawing को आप रिफर करेंगे तो आपको दिखाए देगा aim aim or type of tower or type of foundation के है दो छी हिसाब से, type of tower का हिसाब से, आपका aim on aim रही करता है aim basically है कि यह back-to-back between the center of the ligpes और एन है diagonal between the मतलब this is the distance the center distance of the diagonal pits तो हम यहां आपको चार्व पीट को mention किया है वो है E, F, G and H हमनी इसमें जो excavation plan का बनाया है इसमें दो-तिन mark किया है जैसा आपको दिखाए देगा P दिखाए दे रहा है, Q दिखाए दे रहा है R दिखाए दे रहा है इसमें O भी दिखाए दे रहा है O basically है आपका center point of the location Q and R यह जो point है मतलब Q R को हम line से जो रहेंगे तो Q R है basically यह in और O Q and O R दोनों सेम है वो basically M by 2 है P है यह जो AB जो है इसका वसन प्लान में जो AB दिखाए दे रहा है यह AB को O और L P L P मतलब जो line peg है हम लोका सस्पन सेंटर में दो लाइन प्रेग रहता है along the line इसको अगर O and L P को अगर हम लाइन से जोडेंगे तो यह भी extended होके O, O L P को P point में cut करता है अभी यह इसका वेशन प्लान को हमने PIT मार्किंग प्लान में convert किया है आप देखिये जैसे अब PIT मार्किंग प्लान में हमने O को दिखा दिया P दिखाया A दिखाया B दिखाया और ABCD दिखाया ABCD is only the PIT को सो किया अभी इसमें हमको कुछ calculation का ज़रुवाद पढ़ता है कि जैसा O P O P का हमको लेना परेगा O P equal to रहेगा O Q प्लास P Q अभी O Q equal to है M by 2 और P Q है आप देखिये P Q equal to आपको दिखाया दे रहा है O है D by 2 मतलब आपको PIT size का आदा D equal to PIT size मैंने ड्राइंग में mention किया तो मेरे O P जब मिला तो इसकी बाद मेरे को क्या लेना है O P B अभी O P B क्या है O P B equal to O P plus P B अभी इसमें O P and P B दोनों सेम ही है तो इसलिए O P B रहेगा 2 into M by 2 plus D by 2 इसको आप simplify करेंगे तो हो आएगा M plus D अभी आपको B O लेना है B O क्या है B O equal to है root over of O P square plus P B square तो दोनो O P and P B दोनो सेम ही है इसलिए आप इसको O P root over 2 लिख सकता है नहीं तो P B root over 2 लिख सकता है तो इसको simplify करेंगे तो आएगा M plus D by root over 2 अभी इसमें O P B O equal to आएगा O P B plus B O तो इसमें और एक dimension आपको लेना परेगा B D B D equal to है आपका diagonal of the pit वो आएगा जो P dimension है उसका root over यहां हमने D दिखाया तो D root over 2 है तो हमको अगर यह dimension calculation calculation से मिल लिया तो हम यह pit marking plan बना सकता है तो यह pit marking plan बनाने का बाद हम इसको pit को respective pit को plot कर सकता है on site अभी यह हमने जो explain किया है यह actually है हमारा measuring tape method मतलब हम इसको जो भी marking करेंगे वो tape से करेंगे measuring tape से easily इसको measuring tape method बोला जाता है अभी आप लोग का एक example के लिए हमने एक table draw किया जिसमें देखिया आपको दिखाया रहे है serial number dot मतलब type of tower toa मतलब type of foundation इम आपका foundation drawing से लिया है इम आपका foundation drawing से लिया है op मैंने calculate किया है m प्लस d by 2 करके लिया है op b भी आया मन्दब op प्लस pb जा सामने दिखाया m प्लस d आएगा op b op b आएगा आपका m प्लस d और op b o आएगा op b प्लस b o b o इकवल टो मैंने दो बोला m d m प्लस d root over 2 d आपको foundation drawing से लिया b d calculation किया जो उसका pit size है उसके साथ root 2 को multiple किया multiple करके हमको b d मिला अभी इससी dimension कोई हमने pit marking plan में plot किया दीखे इसमें क्या है मेरी o मतलब center point है of the location o go में रखेंगे और op bu क्योंकि op bu है हमारा end point इसलिए यह dimension से हमारा drawing से जो o p b हो रहे हैंगा यह 26,745 यहां दोनों एक ही जगा में हम रखेंगे इसलिए देखे जीरो point में जो वह point है उसमें 0 और 26,745 रखा और tape को घुमा दिया tape को कैसे घुमाया ना उसी को tape को हमने घुमाया मतलब पहले tape को o से p का तरब ले गया पी से b का तरब लेके फिर b से o का तरब लेके आया अभी इसमें हमारा जो travel में जैसा जो जो dimension हमको मिला जैसा o p हमको मिला है 7834 देखिए वह से लेके हम पी पॉइंट में जो tape को पकरने के बाद जहां 7834 आएगा वहां मार्क करेंगे वहां कुछ भी मतलब एक लक्री डल सकते हों फिर आप o p b भी है जाएंगे वहां आएगा पंदहाजार 15668 mm तो tape को वहां एक लक्री को मार्क कर दीजिए तो आपका द्रोज 26745 तो आपका 0 में पकल लिया ही है तो इसके लिए आपको एक्ट्रेंगल मिल गया जैसा o p b आपको एक्ट्रेंगल मिल गया अभी क्या रहेंगे हमको peat का position अभी set करना है तो set कैसे करेंगे ना b से पी का तरफ पीट का जो size है 3 2 1 0 वहां हम मार्क करेंगे मार्क करके वहां एक point को set करेंगे तो मतलब बी से यह मेरे को मिल गया अभी b से d b along o b हम 4540 को मार्क करके d को set करेंगे अभी d को set करने को बात कह रहा है का मेरा b आ गया यह आ गया d भी मिल गया तो हमको c point भी मिल जाएगा on the basis of 3 2 1 0 तो इसमें हमको क्या-क्या एक bit को मिल गया है with respect to center point o एक bit मिलने का बाद हमको just tape को घुमाना है जैसा इधर एक हमको right side का bit मिला जैसा माल लीजे हैं हमको मिल गया f तो similar your tape को left side में घुमाएंगे तो हमको g मिलेगा और ओ का ओ और पी जैसा आपर side में लिया तो उसको down side में घुमाएंगे तो मतलब जैसा अगर मैं ओ को zero करके P को अगर north side पकल लेते हैं तो उसी tape को अभी हम south side में घुमाएंगे और जिस तरीके से मेरे को a, b, c, d मिल गया तो down side में भी मेरे को similarly e point मिल जाएगा और h point मिल जाएगा हम इसी सबसे to get data beadid marking कर सकते हैं यह सर्वेयर को पता रहता है बट रह सर्वेयर को पता रहता है तो इस लिए सर्वेयर कभी-कभी हम लोग का जो रोड़त का सबसे वह आनी पता है तो इसलिए हमारा जो लाइन में जो सब जो भी आदमी काम करते है उसको यह पता होना चाहिए तो उसको अगर पता है तो को कंटक्टर का आदमी को लेके और मेभी एनी अदर लेवर सी कन एरेंज एंड कन डू दर पीट मार्किंग अगरेंगली स्टार दर बॉक्स तो इट विल अक्चुली इडिस योर डिले डाइन इसमें याद रखिएगा यह जो भी हमने आपको को पीट मार्किंग एक्सुली एक्सपेशन पॉइंट केली किया है यह पर हमको नहीं करना है तो कैसे करना है हम नेक्स वीडियो में आप लोग को बता रहा हूँ यह है सस्पेंस अं टावर का पर एंगल टावर के लिए लाइंग पेग रिफरेंस इस नाट एडवाइसबल है तो आप लोग समझ गिया हैं कैसे इसको पीड मार्टिंग करना है अन दा बेसिस अफ फांडेशन ड्राइंग तो नेक्स वीडियो हम भी उसको एंगल टावर कपर कैसे करना हूँ हम अपलोड कर देंगे तब तक के लाव लग के लिए अलवीदा लेते हैं थेंक्यों वेरी मच्छ फॉर अफ्जर्विंग माई वीडियो और रिक्वेस्टड अब्री टाइम आप ये वीडियो को शेयर करिये जो जो मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो उसको सब्सक्राइब करिये और ऐसे ही और भी बहुत सब्सक्राइब वीडियो हम आगे लोट करते रहेंगे तब तक के लिए आप लग से आल भी दा लेते हो गुड नाइट थेंक्यों आप लोग घर में रहिए सेफ रहिए जब तक लगडाउन रहता है बी विदिन दे रूम गॉर्मेंट का इंस्ट झाल